ज़ार्कन लोटरे प्रवासी मजदूरों को ज़ार्कन में रोजगार देने के लिए राजस सरकार की ग्रामिन विकास विभाग ने पहल तेज कर दिये दूसरे राज़ों से वापस रोटरे मजदूरों की 90 फीसिदी संख्या ग्रामिन शेतरों से और इसको देखते हुए राजस सरकार इने ग्रामिन विकास विभाग की यूचनाव से जोड कर रोजगार दे रहे हैं लोगडॉन के दौरान दूसरे राज़ों से परवासी मजदूरों का छारखन आने का सिल्सिला जारी है करीब 9,00,00,00 ऐसे मजदूरों की संख्या है जो लोगडॉन में दूसरे राज़ों विभसे हुए हैं जार्कन सरकार इनके घर वापसी के साथ साथ इनके रोजगार को लेकर भी लगातार काम कर रही है। यहां की जो मजदूर दो मैने से बेटे हुए हैं प्रवासी मजदूर आ रहे हैं सारे लोग को रोजगार देना होगा है और मजदूर का यह संखाय होग देखते हैं उसमें 90 परतिसत लोग जो ग्रामिन शेतर से जुड़ा हुआ है और हमारे पास ग्रामिन विकास जो काम कर रहे हैं मनरगा के तार ग्रामिन शेतर के लोगों को अधिक से आधिक रोजगार हम दे हैं इस दिसा में हम लोग काम पहले सुरू कर दिये थे जिसका नतीजा लग भग साड़े चार लाग लोग आज मनरगा की जोजना की काम कर रहे ह ग्रामिन विकास विभाग ने 10 लाग जौब कार्ट पुरे राज़्बर में भेज दिया है जिसे प्रवासी मुदूरों को कॉरेंटीन में भेजने से पहले ही भर देना होगा सरकार बाहर सारे मुदूरों को कॉरेंटीन के बाद रोजगार उखलब करवाईगी ग्रामिन विकास मंतरी आलंगिर आलंग का कहना है कि उसके लिए जिलावाद निर्दिश्ट जारे किया जा चुका है प्रवासी मजदूरों की बापसी के साथ उन्हें रोजगार देना सरकार की बली चुनौती है जिसे सरकार ने स्युकार करते वे इसके तैयारी शुरू कर दी है जैसे जैसे मद्दूर वापस आएंगे और काम करने की इक्षच जताएंगे सरकार उन्हें रोजगार से जोड़ने का काम करेगी राची से कैमरामेन अभे के साथ निउज 11 भारत के लिए विपिन उपाध्याय की रिपोर्ट